पिछले लेक्शेर में हमने टेक्स्ट को एक्स्प्लोर किया हमने देखा कि हम किस तरह से अपने टाइप टूल से टेक्स्ट लिक्स रखते हैं और हमने लेगेसी टाइटल की कुछ आप्शन्स देखी कुछ फर्दर उसकी आप्शन्स देखते हैं काफी इंटरस्टिंग है हमारे पास एकिस तरीके से हम अपने टेक्स्ट को स्क्रोल कर सकते हैं या फिर हम उसको रोल कर सकते हैं या फिर हम उ टेक्स्ट बना लिये था, as a title हम इसको use कर सकते हैं, जहां पर भी चाहते हैं, हम इसको place कर सकते हैं, अब आप देख रहे हैं, हम black पर इस वक्त हैं, इसको मैं double click करूंगा यहां से, और आप देख सकते हैं इस वक्त के, इसकी positioning वही है, इसको मैं चाहूं तो centrally align कर लूँ यहा हमारे पास icon मुझूद है, इस पर मैं click करूंगा, तो मेरे पास roll crawl options हैं यह, और मैंने इसको करना है roll, आप देख सकते हैं, इस वक्त मेरे पास और नीचे option भी visible है, अगर मैं यहां से start off screen करूंगा, तो यह इसको automatically screen के नीचे से लेकर आएगा, empty area से, और आइस्ता इसको अप देखेगा, तो यह आपके पास off screen, मतलब नीचे से यह text in होना शुरू हो गया, और इसका out point तक यह वो होका, जो इसकी final position थी, अगर इसकी speed आपको बढ़ा नहीं हो, तो आप इसको as a clip read कर सकते हैं, आप just इसको यहां से अपने selection tool से ही काम करेंगे, तो आपके पास इसकी speed बढ़ जाएगी, अब आप देख सकते हैं कि इसकी speed में वाज़े difference है, मैं इसको double click करूँगा दुबारा, मेरे पास again legacy title खुल जाएगा, same file और मैं इसकी roll crawl option में गया, मैंने इसको यहां से start off screen किया था, अगर मैं end off screen की option भी कर दूँगा, यहां से इसको बंद करूँगा, अब आप देख सकते हैं कि जो text है, transition हटाते हैं, अब उसको play कर रहे है, इतने ही clip के अंदर जितने आपकी इसकी duration थी, जितना हमने इसको खुद set किया था, उसके अंदर यह off screen से शुरू हुआ, मतलब black area है इस वक्त, नीचे से वह शुरू हुआ, roll हुआ, और roll होता होता, तो वो दुबारा से screen से बाहर चला गया, क्योंकि हमने दोनों option पर click कर दिया था, जो के start of screen और end of screen था, इसकी duration further test करना चाहते हैं, तो हम इसको और छोटा कर सकते हैं यहां से, और अगर आप इसको slow करना चाहते हैं, तो आप इसको बढ़ाएंगे, तो इसकी speed automatically slow हो जाएग आप इसको black के ओपर भी use कर सकते हैं, आप इसको further किसी video के ओपर भी use कर सकते हैं, और अक्सर movies में अगर आपने देखा हो तो इसके credit इस तरह चल रहे होते हैं, कि आप इसको जाए तर name अपने end credits में use कर सकते हैं, और अक्सर हमने देखा है कि videos में क्या होता है, कि आपकी एक वीडियो में भी एफेक कंट्रॉल विंडो से हम इसको कर सकते हैं इधर साइट पे या पिर हम इसको थोड़ा सा चोटा कर लें और इस तरफ कर लें इसको भी हम चाहें तो यहां से इधर अलाइन कर लें और सेफ मार्जन का ख्याल रखते हुए आप देख रहे हैं कि आपकी वीडियो भी साथ चल रही है और आप पूरे यहां पर अपने एक रेडिट भी दे सकते हैं फर्दर यह है कि इस विंडो के अंदर आप चाहें तो मैनूली अपने टेक्स्ट को फर्दर टाइप कर सकते हैं उस बॉक्स को मैंने डबल क्लिक किया जो कि यहां पर मेरे पास बनावा था इस तरह से जब मैं इसको डबल क्लिक करूँगा तो यह मुझे एडिट करने की ऑप्शन दे देता है मैं इस पर चाहूँ तो और जितना मर्जी टेक्स्ट एड़ करना चाहूँ कर सकता हूँ और उसके इलावा आप चाहें तो कहीं पर लिखे वे टेक्स्ट को मिसाल के तोर पे आपने Microsoft Word के अंदर प्रॉपर क्रेडिट्स लिखे हैं और बहुत ज़्यादा नाम है आप चाहें तो उसको वहां से भी प्रॉपर पेस्ट करके यहां पर ला सकते हैं और फॉर्दर जितनी भी आपके पास options मुझूद हैं उनके थुरू आप इसकी adjustment कर सकते हैं तो यह तो था हमारा rolling text same text को हम देखते हैं अगर हम यहां पर rolling की जगा अगर हम इसको crawl कर दें और हम इसको यहां से okay करेंगे window को अपनी बंद करते हैं अब same text जो था हमारा थोड़ सी speed इसकी तेस्ट कर लेते हैं तो आप देख रहे हैं कि यह right to left crawl कर रहा है यहां से इसकी हम इसको reset कर देते हैं क्योंकि इसकी motion की properties भी हमने कुछ change की हुई हैं हम इसको यहां से दुबारा चेक करते हैं black पर ताकि आपको बेतर तरीके से नजर आ सके और यही option अगर मैं इसको यहां पर crawl right कर दूँगा तो अब यह left से right की तरफ crawl हो जाएगा यह normally आपने देखा होगा कि आपके पास नीचे स्क्रीन पे text crawl हो रहा होता है जिसको broadcast में normally ticker भी बोला जाता है कि नीचे scroll हो रहा होता है या पर crawl हो रहा होता है तो basically वह भी आप इस तरीके से बना सकते हैं ऐसे cases में आप चाहें तो इसको एक साथ ही align कर लें आप इसको अलग-अलग मत रखें आप चाहें तो further इसकी positioning जहां पर रखना चाहते हैं वहां पर रखें और अकसर हमने देखा होगा एक shape भी आप बना सकते हैं और इसका हम color change कर देते हैं shape का यहां पर हमारे पास options हैं हम इसको maybe blue कर देते और further हम चाहेंगे कि इसको हम इसको right click करें अगर तो arrange में जाके हमारे पास क्योंकि हमें पीछे चाहिए और आगे हमें अपना text चाहिए तो हम इसको send backward करेंगे तो हमारे पास हमारा text नजर आजएगा further हम इसको change करना चाहें तो कर सकते हैं तो अभी जो है आपके पास अगर मैं same file को बंद कर दूँगा तो ये background के साथ पूरा move करेगा और अगर आप इसको तुबारा से crawl left कर देंगे तो ये left की तरह पर आप move करेंगे अगर आप चाते हैं कि आपके बैग्राउंड जो है ये static रहे और आपका जो text है सिर्फ वो move करता रहा है या फिर लूप होता रहा है तो आप ये कर सकते हैं कि उसको background का जो आपकी shape है उसको अप अलग layer में रख सकते हैं और जो आपका text है उसको आप separate layer में रख सकते हैं ताके आप background को static रखें उसमें आप उसको crawl ना करें और इसको आप fix रखें और उसके बाद आप अपना इस text को loop कर सकें अलग से treat कर सकें तो ये अभी दो options हमने देखी हमने rolling text देखा हमने crawling text देखा हम चाहें तो इसको duplicate भी कर सकते हैं अगर हमें इसमें और कुछ different चीज़े लिखनी है लेकिन हम चाहते हैं कि इसका style सेम रहे इसका font सेम रहे और जिस तरीके से ये move कर रहे है सार या इसको duplicate कर देगा आप देखे हैं title 2 के नाम से उसने मना दिये title 2 यहां से मैं चाहूं तो change भी उसको कर सकता हूं maybe मैं यहां पर लिख रहा हूं लहुर पाकिस्तान project window में मेरे पास title 2 भी add हो चुक है आप देख सकते हैं कि इसमें आपके पास यह था और आपके पास लहुर पाकिस्तान इसकी speed नॉर्मल करने के लिए slow करने के लिए आपको इसको बढ़ाना पड़ेगा यह था आपके पास crawling text काफी ज्यादा usage है इसका information के लिए बास दफ़ आपको पूरा पूरा इसको लूप में देना पड़ता है तो आप याद रखिए कि आप चाहें तो इसका background अलग कर सकते हैं जो नीचे एक लूपटी हमने लगाई थी वह अलग text की layer में हो सकती है क्योंकि layers इसलिए होती है हमारे पास और उसके बाद जो आपका text है वह और चीज़े explore कर सकते हैं कि हम lower thirds पर किस तरह काम करते हैं अगर हमने proper name band देना है हम next lecture में उस पर बात करेंगे